बड़ी खबर आ रही है अक्षय शिंदे के एनकाउंटर पर Bombay High Court ने सवाल उठाए। Badlapur एनकाउंटर पर कोर्ट की तल्ख टिप्पणी। कोर्ट ने कहा सीसीटीवी फुटेज संभाल कर रखें, इस घटना की निष्पक्ष जांच जरूरी, हाईकोर्ट का यह कहना है। अदालत ने कल सीआईडी जांच का आदेश होने के बाद भी अभी तक दस्तावेज नहीं सौंपे जाने पर नाराजगी जताई है। पोस्टमार्टम से लगता है शरीर पर खरोचे भी थी, यह पता चलता है कि गोली नजदीक से मारी गई। आरोपी ने पिस्तौल की लॉक खोलकर कैसे गोली चलाई? हालांकि पुलिस का कहना है हाथापाई के दौरान पिस्तौल का लॉक खुला। अदालत ने कल सीआईडी जांच का आदेश होने के बाद भी अभी तक दस्तावेज नहीं सौंपे जाने पर नाराजगी जताई है। अदालत ने पुलिस वालों के सीडीआर निकालने को कहा है। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर है और यहां पर हमारे संवाददाता सुनील इस वक्त हमारे साथ इस खबर पर और ज्यादा जानकारी देने के लिए लाइव जुड़ चुके हैं। सुनील, Bombay High Court ने काफी तल्ख टिप्पणी की है अक्षय शिंदे एनकाउंटर मामले में, क्या कुछ हुआ कोर्ट रूम में, आप जानकारी दीजिए।
देखिए, बिल्कुल Bombay High Court में जो अक्षय शिंदे जिसका कि एनकाउंटर हो गया था उसके पिता की याचिका पर आज सुनवाई हुई। जस्टिस मोहित डेरे और पृथ्वीराज चौहान दोनों ने सुनवाई की। लगभग डेढ़ से पौने दो घंटे तक सुनवाई चली लंबी और बहुत ही गंभीरतापूर्वक जो भी विषय थे उसको सुना है अदालत ने। अदालत ने पहले पूरे घटनाक्रम को समझा जो सरकारी वकील है हितेन वेनेगांवकर से, और बीच-बीच में एक-एक सवाल जो उन्हें लग रहा था कि स्पॉट एग्जैक्ट कहाँ पर है, उसे हथकड़ी क्यों नहीं पहनाई गई थी, ऐसे कई सवाल भी साथ में पूछे और उसके बाद उन्होंने काफ़ी।
देखिए यहाँ पर अभी हम एक बार फिर से संपर्क करेंगे, लेकिन फिलहाल हाईकोर्ट ने कहा कि आरोपी ने पिस्तौल की लॉक खोलकर कैसे गोली चलाई, ये सवाल पूछा। पुलिस पर तीन गोली चली तो एक ही क्यों लगी, हाईकोर्ट ने यह भी पूछा है। तो आप देखिए इस वक्त ये बड़ी खबर है। पुलिस ये कह रही है कि हाथापाई के दौरान पिस्तौल का लॉक खोला। कोर्ट का कहना हमें संदेह नहीं लेकिन सच्चाई जाननी है। एनकाउंटर पर Bombay High Court में अगली सुनवाई अब तीन अक्टूबर को होगी। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर है। हाईकोर्ट ने पुलिस वालों के सीडीआर निकालने को कहा है और इसके साथ ही क्या मृतक ने पहले कभी बंदूक चलाई थी, यह भी हाईकोर्ट ने पूछा है। अक्षय शिंदे के एनकाउंटर पर Bombay High Court ने सवाल उठाए हैं, ये इस वक्त की बड़ी खबर है। घटना की निष्पक्ष जांच की आवश्यकता, भले ही पुलिस शामिल। ये आप देख सकते हैं कि किस तरह से एक बड़ा यहां पर सवाल पूछा गया है हाईकोर्ट की तरफ से। हम केवल सच्चाई जानना चाहते हैं, यह कहना है हाईकोर्ट का। सुनील एक बार फिर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुनील, आप अपनी बात पूरी करिए और अब क्या माना जाए, हाईकोर्ट ने जब इतने तल्ख सवाल पूछे हैं तो इसका जवाब क्या होगा पुलिस के पास?
देखिए, अक्षय शिंदे का जो एनकाउंटर है उस पर शुरू से सवाल उठ रहे हैं और उन सवालों के कई ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब भी फिलहाल ठाणे क्राइम ब्रांच के पास नहीं था, जिनकी टीम ने उस वो इनकाउंटर किया था। बहरहाल जब आज अक्षय शिंदे के पिता की याचिका पर यहाँ पर सुनवाई हुई तो वही सब, उन्हीं सब सवालों को जस्टिस मोहिते डेरे और जस्टिस पृथ्वीराज चौहान ने, जो सरकारी वकील हितेन वेनेगांवकर, उनसे पूछा, मसलन कि क्या, क्या उसे हथकड़ी पहनाई गई थी लाते समय? तब उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, हथकड़ी शुरुआत में पहनाई गई थी, लेकिन बाद में उसने पानी मांगा था तो हथकड़ी खोल दी गई थी। ये भी पूछा गया कि क्या एसओपी का जो है इसमें इस्तेमाल, एसओपी को पालन किया गया था, ये भी सवाल पूछा। और उन्होंने साफ तौर पे कहा कि ये बताइए कि रिवॉल्वर थी या फिर पिस्तौल थी, तो उन्होंने वकील ने, सरकारी वकील ने बताया कि पिस्तौल थी। तो जस्टिस जो पृथ्वीराज चौहान है उन्होंने कहा कि पिस्तौल जो है वो लॉक होती है और उसके इस्तेमाल करने में इतनी आसानी नहीं होती जितना रिवॉल्वर को इस्तेमाल किया जा सकता है। उन्होंने खुद सरकारी वकील से भी पूछा कि आपने कभी रिवॉल्वर या पिस्तौल चलाई है, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने नहीं चलाई है। तो जस्टिस पृथ्वीराज चौहान ने कहा कि मैंने चलाई है कम से कम, और मुझे पता है कि कोई साधारण सा आदमी उसे इस तरह से अनलॉक करके नहीं चला सकता है, तो इसके लिए दक्ष होना बहुत ज़रूरी है।
जी
मैंने बहुत बड़ा उन्होंने एक सवाल उठाया। दूसरा उन्होंने कहा कि जो, जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उससे साफ लग रहा है कि पॉइंट ब्लैंक जो है कि ये, ये रेंज से ये बंदूक चलाई गई है और जो डिजीज़ है यानी कि अक्षय शिंदे है उसके शरीर पे कई खरोंचें भी मिली है। तो उन्होंने सभी के सीडीआर कौन कहाँ बैठा था और उन्होंने उसने जब तीन फायरिंग की तो सिर्फ एक पुलिस वाले को गोली ही क्यों लगी, बाकी वो क्यों नहीं लगी, ऐसे कई ऐसे सवाल उन्होंने पूछे और साफ तौर शब्द में कहा कि जो सीडीआर, जो प्रमुख एक बात जो याचिकाकर्ता की तरफ से रखी गई थी कि पाँच सवा पाँच बजे के करीब अक्षय शिंदे को तलोजा जेल से थाने के लिए ले जाया जा रहा था, तब रास्ते में एनकाउंटर हुआ था, जबकि साढ़े साढ़े तीन बजे उनका परिवार जाके मिला था और तब वो इस मनस्थिति में नहीं।
जी बिल्कुल जी तो देखिए बिल्कुल सुनील, आपने तमाम जानकारी दी, आप आगे भी इस पर नजर बनाए रखिएगा, हम आपके पास वापस आएंगे। तो फिलहाल देखिए, हाईकोर्ट ने यहां पर कई सवाल मुंबई पुलिस से पूछे हैं।